आज के वीडियो में फाइनली हम history सीरीज, history revision series से शुरू करने जा रहे हैं। सबसे पहला चैप्टर के साथ तुम्हारा जो है first war of independence. If you are here for the first time, तो मैं चैप्टर पहले कभी नहीं पढ़ा तो एक बार तुम मेरी नॉर्मल वीडियोस देख सकते हो जो एक एक घंटे की हैं, उनमें detailed line by line explanation है। इसमें मैं तुम्हें टॉपिक सारे करवाऊंगा जो एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन not line by line, ठीक है। बुक से नहीं पढ़ रहे, उसमें बुक से पढ़ा है तो फिर तुम उसे रेफर कर सकते हो। Link is in the description of the full playlist. आज के वीडियो में सबसे पहले हम पढ़ते हैं फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है। ब्रिटिशर्स आ गए, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई, वो सब हमने, ठीक है, नाइन्थ में देख लिया वगैरह सब, ठीक है। पहले मतलब उन्होंने एज अ ट्रेड सेंटर शुरू किया धीरे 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 धीरे, ठीक है। तुमने देखा होगा कि मुगलों के टाइम पे आए थे एंड औरंगजेब वगैरह ने एग्री किया कि तुम आ जाओ, वो सब बंगाल में उन्होंने फिर अपना हब बना लिया, बंगाल को जीत लिया, धीरे धीरे से ऑल स्टेशन को जीत लिया और डायनेस्टीज़ को हराते रहे उनके इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट की वजह से। बहुत चीज़ें वो सब हम नहीं पढ़ेंगे। हम क्या पढ़ेंगे, क्यों हुआ जो पहला इंडिपेंडेंस की लड़ाई थी वो क्यों हुई, ठीक है। अगर उन्होंने हम पे कब्जा कर लिया तो चल रहा था, चलने देते, ऐसा क्या हो गया कि इंडियंस को गुस्सा आ गया एकदम से, वैसे तो गुस्सा बहुत देर से था, लेकिन ऐसा क्या हुआ, ठीक है। तो पॉलिटिकल कॉजेज सबसे पहले पढ़ते हैं, पॉलिटिकल कॉजेज पढ़ते हैं, ठीक है। पॉलिसी ऑफ एक्सपेंशन, अब पॉलिसी ऑफ एक्सपेंशन क्या चीज़ है भैया, मतलब कि उनको ऐसा अपनी जगह जो थी, लैंड जो उनके अंडर आती थी उसे एक्सपैंड करना था, लैंड जो अपने अंडर आती थी उसे एक्सपैंड करना था। अब वो करने के लिए उन्होंने काफ़ी अलग अलग चीज़ें करी, ठीक है, बैटल ऑफ बक्सार ये वो, मतलब काफ़ी लड़ाइयाँ लड़ी और उनको लगा कि यार ऐसा चीज़। तो सबसे पहला, अब देखो पॉलिसी, अगर तुमने कोई चीज़ एक्सपैंड करनी है, पहला तो सीधा फिजिकली तुम लड़ाई करने लग जाओ। तो पहला क्या था, बाय आउटराइट वॉर, सीधा हम जाके लड़ पड़े, लड़े मरे, हमारे बंदे मरे, उनके बंदे मरे, पर हम जीत गए जगह। तो it was a by outright war, जिसमें उनको भी बहुत नुकसान होता था लेकिन वो जगह जीत जाते थे एंड बहुत ऐसा मतलब हाई प्रोबेबिलिटी होती थी कि वो फिर उनके अंडर आ जाएगी। So this was their first technique कि वो बाय आउटराइट वॉर से कर लें, ठीक है। तुम्हारी बुक में ये सब चीज़ें काफ़ी डिटेल में दे रखी हैं, बट इतना एक एक चीज़ नहीं आती, ठीक है। जैसे बैटल ऑफ बुक्सार है एंड एंग्लो मैसूर वॉर्स है, ठीक है, एक बार रीडिंग लगा लो, बट इतनी डेट्स नहीं आती, ठीक है। जो उसमें सब्सिडरी अलायंस क्या चीज़ है, अब देखो सब्सिडरी अलायंस एक बेसिकली ना ऐसा था जो East India Company, British East India Company और जो साथ में तुम्हारी भारत थी, ठीक है, भारत का कोई भी प्रिंसली स्टेट का रूलर या कोई भी चीज़ है, ठीक है, उन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट था जिसका बेसिकली मतलब ये था कि तुम्हारी आज़ादी अब हमारे कंट्रोल में है। कौन बोल रहा है? ये ब्रिटिशर्स बोल रहे हैं कि तुम्हारी आज़ादी, प्रिंसली स्टेट की आज़ादी हमारे कंट्रोल में। तो वो कैसे? वो कहेंगे हम देखो तुम पे वार नहीं करेंगे, लेकिन तुम्हें हमारी कुछ शर्तें माननी पड़ेंगी। वो भी खुश हो जाता है कि हमसे लड़ाई नहीं होगी, हम अपना जिएंगे, लेकिन वो शर्तें ही ऐसी होती थी। शर्तें क्या होती थी, देखो सबसे पहले तो कि शर्त ये है कि तुम्हें ना हमसे पहले तो लड़ाई नहीं करनी, तुम्हें किसी और यूरोप की के साथ किसी से ऐसे मतलब ट्रेड वगैरह नहीं कर सकते हमारी परमिशन के बिना, ठीक है, कोई अलायंस नहीं बना सकते। तुम्हारे दरबार में ना हमारा एक रिप्रेजेंटेटिव हमेशा प्रेजेंट होगा और तुम्हारे पूरे एरिया में हम तुम्हें इसके बदले एक मतलब अपनी पूरी सेना देंगे, ब्रिटिश आर्मी देंगे जिसको तुम गवर्न करोगे, पैसे तुम उनके खुद दोगे, ठीक है, पूरी सैलरी वगैरह, लेकिन हम तुम्हें बंदे देंगे। और उसके बाद के बस यही बेसिकली चीज़ें कि तुम उसके पैसे खुद भरोगे एंड मतलब हम पे अटैक नहीं करोगे, वो सब चीज़ें। अब तुम कहोगे ये तो ठीक है, सबसे पहले किसने किया था ये भी तुम याद कर सकते हो, अवध के रूलर ने 17 कुछ 60s में, 70s की बात कर रहा हूँ मैं, ये ये जो 18 की है ये बहुत देर बाद है, ठीक है। तो इसमें तुम कहोगे भैया गलत क्या है? गलत ये है कि यार तुम खुद सोच के देखो, तुम्हारे एक तो तुम लड़ाई नहीं कर रहे, लेकिन क्या हो रहा है कि तुमने अपना बंदा भेज दिया दरबार में, दरबार में बंदा भेज दिया, अगर तुमने उनके खिलाफ कुछ भी बोला, कुछ भी किया या फिर कुछ ऐसा किया जो उनको पसंद नहीं आया, तो पता क्या है, वो देगा वो उधर खबर, खबर क्या आएगी सिपाहियों को, सिपाही तुम्हारे घर के अंदर है भाई साहब, तुम्हें लग रहा है वो तुम्हारे सिपाही है, लेकिन है दिए तो उन्होंने है ना, सिपाही तुम्हारे अंदर है, कभी भी अटैक कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। समझ रहे हो? समझ नहीं रहे, तुम्हें फील आनी चाहिए। किसने ये शुरू करी थी? लॉर्ड वेलेस्ली ने। किसने शुरू करी थी? लॉर्ड वेलेस्ली ने, ठीक है। अब अगला आता है doctrine of lapse. Doctrine of lapse basically ये अगर याद करना हो तो मैं तो डी से याद करता था, डॉक्ट्रिन डी आ गया तो Lord Dalhousie, Lord Dalhousie, D D, ठीक है। तो बाय डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या चीज़ है भैया? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ये बोलती है कि मतलब ये पूरा प्रिंसली स्टेट्स के लिए एक चीज़ थी, ये रूल था कि अगर इफ़ तुम्हारा कोई नेचुरल here नहीं होता, ठीक है, नेचुरल अगली संतान नहीं है, ठीक है, मेल here, वंश नहीं है, आगे जनरेशन अगली नहीं है, और तुम्हारी डेथ हो जाती है, राजा की डेथ हो जाती है, then जो वो तुम्हारी पूरी जगह है वो ब्रिटिश कंट्रोल के अंडर आ जाएगी। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। तुम कहोगे ये क्या चीज़ हो रही है, या इसका यही तो फिर ब्रिटिशर्स की मैडनेस थी, you know the real multiverse madness. Anyway, ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यही बोलती थी और इससे काफ़ी लोगों को नुकसान हुआ, ठीक है। तुम देखोगे रानी लक्ष्मीबाई, उनका कोई नेचुरल ही नहीं था, लेकिन उन्होंने किसी को अडॉप्ट किया था, लेकिन दे वर not कि भाई हम तो मानेंगे ही नहीं। मणिकर्णिका मूवी में भी दिखाया गया जो आनंद राव है उनको अडॉप्ट किया गया था, वो सब चीज़ें हुई थी। So basically Britishers wanted to take our places, ये था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। अगला है प्रिटेक्स्ट ऑफ मिसअलाइज्ड पिस्टल। अब इसके ना अवध में क्या हुआ, जो सरकार आई, ठीक है, उन्होंने कहा कि भाई तुम तो गवर्न नहीं कर पा रहे, तुमसे हम ले रहे, तो इस प्रिटेक्स्ट में उन्होंने ऐसे छीन लिया। अब क्या है, देखो पहली बात तो गवर्न हो रहा था कि नहीं अच्छे से हमें नहीं पता, और दूसरी बात क्या अगर नहीं भी हो रहा था तो उन्होंने वादे किए थे कि हम ना ये करेंगे वो करेंगे, आपके टैक्सेस कटाएंगे ये वो, ठीक है, अच्छी मतलब लोगों को अच्छी ज़िंदगी देंगे, लोगों के लिए अच्छे से गवर्न करेंगे। लेकिन हुआ क्या, टैक्सेस के रेट और बढ़ गए, लोगों की हार्डशिप्स और बढ़ गई, ठीक है, उनको जितना पैसे में मिलता था जो तनख्वाह वगैरह वो सब कम हो गई, तो फायदे से ज़्यादा उनको नुकसान होने लगे कि भाई वो कहते ये क्या हुआ, मिसरूल तो ज़्यादा तुम कर रहे हो, ठीक है, जो ऐसा काफ़ी दिक्कत हो गई। अगला गया disrespect shown to Bahadur Shah. अब बहादुर शाह जो थे ब्रिटिश सॉरी मुगलों के रूलर, ठीक है, ऑलमोस्ट तुम लास्ट कह सकते हो, तो इनको काफ़ी डिसरिस्पेक्ट शोन की। उनको कहा गया कि तुम यहाँ से उठकर, ठीक है, रेड फोर्ट से चले जाओ कुतुब मीनार पे, और तुम ये चीज़ चले जाओ, तुम वो चीज़ चले जाओ, तुम यहाँ पे गवर्न नहीं कर सकते, और जो तुम्हारे बेटे हैं या फिर कुछ भी है उन्हें हम ना मतलब बहादुर शाह की डेथ के बाद हम कोई ऐसा महाराजा वगैरह नहीं मानेंगे, उनको सिंपल प्रिंसेस का दर्जा दिया जाएगा। जैसे कोई भी वो ना अपने नाम के पहले प्रीफिक्स नहीं लगा सकते या सफिक्स नहीं लगा सकते, जिसको बहुत ऐसा मतलब वो शो हो कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा ही चीज़ है, और बस बेसिकली इससे क्या हुआ, जो बहादुर शाह की वाइफ थी जीनत महल, वो नाराज़ हो गई कि यार मेरे पिया को तुमने ऐसे कहा, उनको गुस्सा चढ़ गया एंड वो कहते हैं कि हम अब मुगलों को नहीं छोड़ेंगे बेसिकली। उसके बाद क्या है कि treatment given to Nana Sahib, Bajirao two के जो बेटे थे, Bajirao two the last Peshwa, उनके बेटे नाना साहिब, उनको काफ़ी गलत ट्रीट किया गया, ठीक है। उनको कहा गया कि तुम्हारा यहाँ पे कोई मतलब पॉलिटिकल वो नहीं होना चाहिए एंड ये वो पेंशन वगैरह की चीज़ों पर आ गई, पेंशन भी नहीं दी जितनी उनको मिलनी चाहिए थी। उनको अपनी फैमिली से दूर रहने को कह दिया गया कि तुम भाई यहाँ पर नहीं रह सकते, तुम कानपुर जाके रहोगे। अब कानपुर जाके रहोगे तो एक चीज़ क्या हुई कि उनके पास पैसा तो था थोड़ा बहुत, ठीक है, तो उन्होंने वो पैसा कहाँ यूज़ किया, उन्होंने पैसा यूज़ किया ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो प्रिंसली स्टेट्स हैं उनको अपने साथ लेके आने में, ठीक है। अलग अलग मतलब बंदे भेजे उन्होंने कि ये प्रचार करो, ये बताओ लोगों को कि भाई ये सब हो रहा है, ये सब ठीक नहीं है, इंडिया के खिलाफ हो रहा है, बेसिकली ये सब चीज़ें करने। अब इससे क्या हुआ, बाकी लोगों जो बाकी राजा महाराजा थे उनको चाहे ब्रिटिशर्स ने अभी तक कुछ कहा नहीं था, लेकिन वो भी थोड़े स्केप्टिकल हो गए, वो भी थोड़े डर गए कि ब्रिटिशर्स पर कुछ भरोसा नहीं किया जा सकता इतने बड़े बंदे को, ठीक है। Peshwa was really big thing, prime minister होता है ना, वैसे थे मराठा किंगडम में पेशवाज, तो उनके बेटे को ये सब किया जा रहा है तो मतलब it's a thing to worry, ठीक है। तो उसके बाद क्या है, absent sovereignty of the British के ब्रिटिशर्स बेसिकली यार आज से पहले जितने भी रूलर्स आए थे ना वो इवेंचुअली इंडिया में सेटल डाउन हो गए थे, ठीक है। कोई मुगल आए बाहर से तो इंडिया में ही रह रहे थे ना, उनके जो हेडक्वार्टर्स वगैरह थे वो इंडिया में ही थे, तो इंडिया से टैक्स कलेक्ट करते थे, इंडिया पे ही लगा देते थे। अब उन्होंने कुतुब मीनार ये वो चीज़ें बनाई, वो बनाई तो इंडिया में ना, तो ऐसा लोगों को उस टाइम पे लगता था कि यार ये लोग तो फिर भी इंडिया में थे, अब जो ये ब्रिटिशर्स हैं इन्होंने इंडिया पे टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, पैसा कहाँ जा रहा है, बाहर जा रहा है, ठीक है। इंडिया में जो क्रॉप्स वगैरह बना रहे हैं वो बाहर जा रहा है, और बाहर से वो क्रॉप्स का रॉ मटेरियल यूज़ करके जो फाइनल गुड्स बनाते हैं वो इंडिया में बेचते हैं। और इंडिया की फैक्ट्रियाँ जो थी, मतलब जो छोटे छोटे घरों में, फैक्ट्रियाँ तो नहीं कह सकते, छोटे छोटे घरों में जो हैंडीक्राफ्ट वगैरह बनती थी चीज़ें, वो सब उन्होंने इंडस्ट्री छोटी मोटी बंद करा दी, तो इससे भी इंडिया को नुकसान हुआ। तो पॉलिटिकल कॉजेज कुछ ये थे, ठीक है। तो वो कहते थे यार तुम इतना दूर से इंडिया को गवर्न कर रहे हो, ठीक है, सारा पैसा लेके बाहर जा रहे हो, सारे रिसोर्सेज लेके बाहर जा रहे हो, तुम्हें तो इंडिया की पड़ी नहीं है। तो बेसिकली ये भी हुआ। अब सोशियो रिलीजियस कॉजेज के बारे में पढ़ते हैं। अब यार ये सती वगैरह इंडिया में कितना प्रिविलेंट था, कितना चलता था, कितना फिक्शन है, we don't know that, लेकिन ये हमें पढ़ाया जाता है, सो हम मान लेते हैं कि भाई ऐसा होता था इंडिया में, ये सब चीज़ें गलत थी, क्योंकि मतलब we should accept it अगर था तो, ठीक है, बाकी who knows the history. लेकिन कहने की बात क्या है कि इंटरफेरेंस विद सोशल कस्टम्स। अब उन्होंने ना ब्रिटिशर्स ने इंडियन कस्टम्स के साथ थोड़ा सा इंटरफेयर करना शुरू कर दिया, पहले नहीं करते थे, पर धीरे धीरे उन्होंने देखा कि कुछ चीज़ें गलत हो रही है तो उन्होंने किया। जैसे तुमने पढ़ा होगा अगले में, वैसे तुम पढ़ोगे राम मोहन रॉय एंड ये वो लोग, इन्होंने भी काफ़ी ऐसा मतलब एफर्ट डाला ताकि ब्रिटिशर्स सुने। तो उन्होंने क्या किया, एबोलिशन ऑफ सती का एक लॉ बना दिया, जिसमें 1829, सती का तुम्हें पता होगा ना कि अगर हस्बैंड की डेथ हुई है तो वाइफ भी उसकी चिता के ऊपर बैठ के जलेगी, ऐसे वो सब चीज़ें। तो 1829 में वो लॉ आया। उसके बाद विडो रीमैरिज एक्ट आया 1856 में। तो इन दोनों चीज़ों से ब्रिटिश जो इंडियंस थे वो थोड़ा नाराज हो गए कि यार तुम्हें क्या, हम अपने मसले खुद देख लेंगे, तुम्हें क्या, ठीक है, बेसिकली ये चीज़ हुई। तो सोशल रिलीजियस काफ़ी वो इंपॉर्टेंट मामले होते हैं भैया, इंडिया में रिलीजन बहुत तकड़ी चीज़ है, तुम लड़ाइयाँ करवा सकते हो, ठीक है। तो इंटरफेरेंस विद सोशल कस्टम्स उन्होंने ऐसा ये सब छेड़ दिया, ठीक है, चिंगारी लगा दी। अब उसके बाद एप्रीहेंशंस अबाउट मॉडर्न इनोवेशंस। अब ना इंडियंस थोड़े स्केप्टिकल थे उस टाइम पे। इंडियंस देखो इनोवेशन के मामले में हम थोड़े पीछे थे, we should accept it, ठीक है। जो टेक्नोलॉजी वगैरह थी हमारे पास ये सब जो रेलवेज वगैरह नहीं था। बाकी मैं इसका एक तुम्हें और रीज़न वगैरह चीज़ बताऊंगा आगे चल के इकोनॉमिक कॉजेज में, लेकिन एप्रीहेंशन में और मॉडर्न इनोवेशन में यही कहना है कि भाई जो टेलीग्राफ वगैरह बनाए थे ना, टेलीग्राफ पोल्स वगैरह बनाए थे, तो लोगों को उससे डर लगने लगा कि ये कहीं हमें लटकाने के लिए तो नहीं बनाए। सोचो ब्रिटिशर ने अपनी इमेज कैसी बना ली होगी कि ये सब लोगों को लग रहा था, क्योंकि वैसे तो टेलीग्राफ पोल्स इस ऑब्वियसली इस चीज़ के लिए नहीं बनाए जाते, लेकिन फिर उनको लगा कि अच्छा ये जो रेलवे डिपार्टमेंट्स है, रेलवे, अब देखो रेलवे आए इंडिया में, अब वैसे उनको खुश होना चाहिए था या ऐसा होना चाहिए था कि भैया जी ट्रैवल कर सकते हैं वो, लेकिन दिक्कत कहाँ आई कि इंडियंस उस टाइम पे थोड़ा ये जो कास्ट वाला है इस पर अगर बिलीव करें तो दे वर लाइक कि भाई यहाँ पे कोई कास्ट का सिस्टम नहीं है, जो कोई और कास्ट का है, कोई निचली कास्ट, सो कॉल्ड निचली कास्ट, सो कॉल्ड ऊपरली कास्ट, उन दोनों को इकट्ठे बिठाया जा रहा है, ठीक है, अगर उनकी टिकट है तो। ये काफ़ी मतलब एप्रीहेंशन थी लोग के दिमाग में, यार ये क्या हो रहा है, ठीक है। उसके बाद रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जी, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन बहुत होने लगी, इंडियंस तो बहुत नीचे हैं, इंडियंस की मतलब ऐसा पहले नहीं था, ठीक है, मतलब ये चीज़ तो थी, ठीक है, ये पर आर्मी में भी काफ़ी थी, हम आर्मी वाले में पढ़ेंगे, ठीक है, मिलिट्री में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या कि रेशियल डिस्क्रिमिनेशन बहुत करने लग गए, और मतलब वो अपने आप को सुपीरियर मानते थे कि हम वाइट रेस है, हम तो ऊपर ली जाती हैं जी, इंडियंस तो हमारे काम है, गुलाम है, ये वो चीज़ें ऐसे करना, तो उससे भी काफ़ी दिक्कतें आई इंडिया को। करप्शन इन एडमिनिस्ट्रेशन, अब जो देखो अमीर लोग थे वो तो सारे करप्ट थे, ठीक है, ये जो पुलिस है वो उस टाइम की एडमिनिस्ट्रेशन थी, तो मेजोरिटी, तो आम लोग बंदा फंस जाता था, जो कोई बहुत अमीर उमीर होता था वो बच जाता था बड़े से बड़ा क्राइम करके भी, और जो आम होता था वो फंस जाता था। इससे ही मैं तुम्हें रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का समझाऊं तो यार अगर किसी ब्रिटिशर ने किसी इंडियन को थप्पड़ मार दिया तो वो कहते हैं ठीक है यार थोड़ा बहुत बहस बहस हो गई, ठीक है ऐसे सुलझा लो। कोई इंडियन ने ब्रिटिशर को थप्पड़ मार दिया तो भैया ये तो तुमने क्या कर दिया, इसकी तो सज़ा मिलेगी 10 साल तुम जेल में रहो या कुछ भी फांसी है, वो बहुत हार्श होता था। रेशियल डिस्क्रिमिनेशन इस लेवल पे था। ऑपरेशन ऑफ the poor की बात करें कि यार पुअर को बहुत सप्रेस किया जाता था, इतने टैक्स इतने कलेक्शन करो ये वो, उनको फ़र्क नहीं पड़ता था कि तुम क्या कर रहे हो, तो क्या तुम्हारे पास कमाई का जरिया है भी कि नहीं, उनको नहीं फ़र्क पड़ता था। तो इंडियन तो पुअर लोगों को क्या करना पड़ा, या तो यार बहुत ज़्यादा टैक्स दो, ठीक है, जो कि नहीं कर पा रहे थे, तो कर्जे लो, कर्जे लेके टैक्स दो, फिर वो कर्जा भी तुम किससे लोगे, मनी लेंडर से, मनी लेंडर भी ब्रिटिशर्स के बंदे ही हैं, तो फिर और वो दिक्कतें, और या तो अपनी जगह बेच दो, फिर उनके पास ज़्यादा नहीं कमाई का, तो फिर वैसे भूखे मर जाओ। समझ रहे हो किस लेवल का उनको ऑप्रेस किया जाता है। उसके बाद एक्टिविटीज़ ऑफ मिशनरीज के मतलब मिशनरीज होते हैं यार जो अपने रिलीजन का प्रचार करने जाते हैं, ठीक है, प्रचार करने जाते हैं। तो एक्टिविटीज़ ऑफ मिशनरी देखो 1813 से पहले इतना नहीं था, उनको अपने धर्म से वैसे तुम देखो इतना फर्क पड़ता नहीं था उस टाइम पर, ठीक है तुम अपना रिलीजन फॉलो करो हमें क्या फर्क पड़ता है, लेकिन 1813 के बाद ज़्यादा क्या हुआ, क्रिश्चियन मिशनरीज की ना बहुत एक्टिविटी बढ़ गई कि इंडिया में लोगों को कन्वर्ट करें, ये वो करें, ठीक है, मतलब ऐसा नहीं होता कि तुम घर आके तुम्हें कन्वर्ट कर देंगे, बट लाइक काफ़ी ऐसा प्रचार करना, ठीक है, ब्रेन वॉश वगैरह ऐसा कई करते हैं, कई सिंपल बता के चल जाते हैं कि ऐसा करो ये सब करो, ठीक है, लेकिन कई बहुत ही ब्रेन वॉश करते हैं। तो इंडियंस को लगा कि यार ये चीज़ गलत हो रही है, बहुत ज़्यादा एक्टिविटी होने लग गई है, ठीक है, मिशनरीज की, स्पेशली जो क्रिश्चियन मिशनरीज है इंडिया में उनकी, आउच, ठीक है। उसके बाद क्या, वेस्टर्न एजुकेशन का फेयर।
अब देखो जो इंडियन कॉलेजेस वगैरह थे ना, उनमें भी वेस्टर्न एजुकेशन धीरे धीरे वो डालने लगे, इंग्लिश में पढ़ो, ये वो पढ़ो, वो भी पढ़ो। अब उनमें उनको कोई रिलीजन की बातें तो ऑब्वियसली होंगी ही नहीं, ठीक है, मतलब इंडियन रिलीजन की तो वैसे ही नहीं होगी। तो इंडियंस को लगा कि यार ये थोड़ा हमारे रिलीजन को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, और ऐसा मतलब उनको लाइक था ना कि वो वेस्टर्न एजुकेशन उन्होंने इंट्रोड्यूस करी तो इंडियंस का जो पूरा लिटरेचर वगैरह था वो ख़त्म हो गया, मतलब उसका कोई पढ़ ही नहीं रहा था कोई बच्चे वगैरह, तो फिर वो चीज़ भी डर एक था। टैक्सिंग रिलीजियस प्लेसेस के बारे में तुम ये लिख सकते हो एग्जाम में कि भैया पहले क्या होता था, जो रिलीजन वगैरह जो मतलब राजा वहाँ राजा होते थे वो इन चीज़ लोगों को मतलब जो ब्राह्मण्स हैं या फिर जो पंडित थे या फिर जो मौलवी थे, मतलब जो भी रिलीजन के अलग अलग थे और जो मंदिर मस्जिद ये वो चीज़ें थी, ठीक है, रिलीजियस प्लेसेस थी, इनको पैसे देते थे, मतलब ग्रांट्स देते थे कि ठीक है तो आप प्रचार कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, ठीक है, रिलीजन के लिए कर रहे हो, तो थोड़े पैसे देते थे कि अच्छा और इसे एक्सपैंड कर लो, ये वो कर लो। अब क्या हुआ कि इन पे पैसे देने की तो सवाल ही खत्म हो गया, उनसे पैसे कलेक्ट कर रहे थे, टैक्स लेने लगे कि भैया तुम टैक्स दो हमें, हमें नहीं फर्क पड़ता तुम्हें यहाँ पे क्या बना के रखा है, हमें टैक्स दो। तो ये काफ़ी सेंटिमेंट लोग के हर्ट हुए कि भाई अब हम मतलब मंदिर मस्जिद कोई गुरुद्वारा या फिर ऐसी चीज़ों के भी तुम्हें टैक्स दे, ठीक है। सो वो एक चीज़ थी। तो उसके जो डिपेंडेंट लोग थे जिनको पहले पैसे मिलते थे वो तो बिल्कुल खत्म हो गया, अब उनको उल्टा पैसे देने पड़ रहे, ठीक है। Law of property यार पहले ऐसा कुछ होगा कि यार मतलब हिंदू का बेटा अगर हिंदू है तो नेक्स्ट जनरेशन भी हिंदू बनेगी, तो वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने क्या किया, रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट 1850 के ऐसा कोई रिलीजियस ये रूल्स माने नहीं जाएंगे, religious disability act basically disable कर दो इन सब रूल्स को कि अब तुम इंडिया हिंदू से अगर क्रिश्चियन भी कन्वर्ट होते हो तो फर्क नहीं पड़ता। 1850 के बाद तुम्हें अपने पिता की डेथ के बाद या फिर जब भी उनकी विल जो भी होता है उसके बाद प्रॉपर्टी मिल जाएगी बेसिकली। तो इनसे भी लोग काफ़ी हर्ट हुए। अब इकोनॉमिक कॉजेज की बात करें तो यार वो बहुत सिंपल है, तुम कुछ भी अपने मन से लिख सकते हो, बस तुम्हें बेसिक लॉजिक पता हो, बेसिक हेडिंग्स पता हो, वो तुम समझ लो। एक्सप्लॉयटेशन ऑफ इकोनॉमिक रिसोर्सेज कि मतलब यार उन्होंने हमारे इकोनॉमिक रिसोर्सेज को बहुत एक्सप्लॉइट किया, हमारे जो पैसा वगैरह था उनको बहुत एक्सप्लॉइट किया। कैसे तुम कुछ भी लिख सकते हो कि भैया हमारे जो इंडिया के जो ठीक है यहाँ से रॉ मटेरियल वगैरह कलेक्ट करते थे वो बहुत चीप प्राइस पे करते थे, मतलब कि हमें बहुत कम पे करते थे, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल अमाउंट पे करते थे, ले जाते थे, ठीक है, बाहर जो एक्सपोर्ट करते थे। अब यहाँ से जो रॉ मटेरियल वहाँ गया उस पर कोई पैसा चार्ज नहीं करते थे वो, ठीक है, फ्री में, उनमें से कुछ नहीं। लेकिन जब वो बन जाता था और वापस आ जाता था वहाँ पे उसको इतना हाई टैक्स के मतलब अगर 100 रुपये में चीज़ बनी है तो इंडिया में अगर बेचना है तो 250 की बिकेगी, लोगों को 250 में खरीदना पड़ेगा। और अब यहाँ पे क्या दिक्कत है कि वो मशीन मेड है, वो इतनी तेज तेज बन रही है, इतनी फाइन क्वालिटी बन रही है, और उसका मुकाबला इंडियंस के जो हाथ से करने वाले लोग वो इतना नहीं कर पाए और वो धीरे धीरे डिक्लाइन होने लग गए। तो एक्सप्लॉयटेशन ऑफ इकोनॉमिक रिसोर्सेज बहुत हुआ यहाँ पे। तुम मतलब बहुत तरीकों से, बहुत एंगल से इसको बहुत मतलब लिख सकते हो, ठीक है, बहुत टेंजेंट्स पे लिख सकते हो। तो एक्सप्लॉयटेशन ऑफ इकोनॉमिक रिसोर्सेज हमारा बहुत हुआ। ड्रेन ऑफ वेल्थ का मतलब क्या होता है यार कि जब बेसिकली इंडिया से पैसा इंग्लैंड में जा रहा था, ठीक है, रिसोर्सेज, इकोनॉमिक रिसोर्सेज ब्रिटिश में जा रहे थे, ब्रिटेन में जा रहे थे, जिसके बदले इंडिया को कुछ नहीं मिला, नो प्रोपोर्शनेट रिटर्न मिला इंडिया को। मतलब यार पहले क्या होता था यार, मतलब बैटल ऑफ प्लासी से पहले कि ठीक है, इंडिया जो यूरोप के ट्रेडर्स वगैरह थे ना, वो इंडिया से सामान लेके जाते थे तो इंडिया में गोल्ड देते थे। अब उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने गोल्ड देना बंद कर दिया। ऑब्वियसली अगर उनकी एडमिनिस्ट्रेशन बड़ी हुई है तो तुम खुद देखो, इंडिया से ही टैक्स कलेक्ट किया, इंडिया से क्या किया, टैक्स कलेक्ट किया, टैक्स कलेक्ट करके यहाँ से चीज़ें खरीदी, उनका थोड़ा सा टैक्स इधर दे दिया, जो रॉ मटेरियल है और जो टैक्स है दोनों भेज दिए ब्रिटेन में। अब वहाँ से, ठीक है, टैक्स तो चलो सरकार के पास गया, रॉ मटेरियल से इंडस्ट्रीज ने चीज़ें बनाई, वो यहाँ पे वापस आई, इंडिया में उन्होंने बेची, उससे और पैसा कलेक्ट किया, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, जितने में बनी उससे डबल ट्रिपल बहुत ज़्यादा मतलब, ठीक है, पैसा कलेक्ट किया, वो वापस भेज दिया। तो इंडिया को कहाँ पैसे मिले? इंडिया से तो पैसे जा ही जा रहे कॉन्स्टेंटली। जो टैक्स मिला, जो इंडिया से टैक्स कलेक्ट किया उसका थोड़ा सा हिस्सा इंडिया को वापस मिल गया, लेकिन सारा पैसा जा रहा है। पहले क्या होता था, ठीक है, इंडिया से ये रॉ मटेरियल गया तो सोना आया, गोल्ड आया, जिसको इसकी नीड है वो मिल गया। लेकिन यहाँ पे देखो कितना बड़ा घपला हो रहा था, ठीक है, ड्रेन ऑफ वेल्थ इसे ही बोलते हैं। अब decay of cottage industry and handicrafts, कि मतलब जो कॉटन पे बेस्ड इंडस्ट्री थी कपड़े कुपड़े की, एंड जो हैंडीक्राफ्ट्स हाथ से चीज बनाने वाली चीज़ें, उनका बहुत तगड़ा डिक्लाइन हुआ। क्यों? इसके तुम दो तीन रीजन देख सकते हो। पहला तो ऑब्वियसली वो मैंने बताया कि वहाँ पे फैक्ट्री में बनता था, इतना तेज़ और इतनी क्वालिटी का नहीं बना पाते थे। और दूसरा कि जी यहाँ पे इंडिया में उन्होंने इस वजह से काफ़ी डिक्लाइन आ गया। और जो पहले क्या होता था कि यार जो राजा महाराजा थे वो इनको काफ़ी ग्रांट्स देते थे, काफ़ी चीज़ें ऐसे प्रोविजंस वगैरह देते थे कि चलो जी इनका भी भला हो, भला इन the sense कि यार ऑब्वियसली वो भी फ्लरिश करेंगे तो ही इंडिया ये पूरा डिज़ाइन वगैरह से फ्लरिश करता, ठीक है। तो इनको वो थोड़ा ऐसा मिलता था, सपोर्ट मिलता था सरकार से। अब वो सर बंदे ही नहीं रहे, ठीक है, राजा महाराजा, तो फिर वो भी सपोर्ट बिल्कुल बंद हो गया, ठीक है। तो ये हो गया। इकोनॉमिक डिक्लाइन ऑफ पेजेंट्री, जो गरीब लोग थे उनका बहुत ऐसे इकोनॉमिक डिक्लाइन हुआ, जो मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ कि वही चीज़ यार कि उनके पास देखो पैसे नहीं थे, एक तो अगर इतने पैसे जितने उन्होंने इतने रेट चक दिए ना टैक्सेस वगैरह के, वो कहते हैं हमें फ़र्क नहीं पड़ता। जो पहले थे, ठीक है, जिनसे पहले कर्जे लेके काम किया जाता था वो थे इंडियंस, वो यार रिलेट कर जाते थे कहीं ना कहीं। तुम लिखते हो ना अस भाई अस आजकल Instagram पे, तो वही वो रिलेट कर जाते थे, चल यार तू थोड़े कम दे दे अगली बार दे दे, थोड़ा ऐसा ना माहौल था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जब ये लोग आए इनको फ़र्क नहीं पड़ता, तुम जहाँ से मर्जी पैसे इकट्ठे करके तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमें अपने टैक्स चाहिए। पहले तो उससे डबल ट्रिपल बहुत ज़्यादा अमाउंट कर दी, एग्जॉर्बिडेंट अमाउंट्स कर दी, उसके बाद जो टैक्स कलेक्ट करते हैं हमें फ़र्क नहीं पड़ता, जो ये मनी लैंडर्स वगैरह आए नवे, ठीक है, मर्चेंट्स वगैरह आए, इन्हें फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इंडिगो कल्टीवेटर्स की बात करें, जैसे यार तुम्हारा शाइलॉक है ना, बेसिकली उसे रिवेंज की भावना थी, ये वैसे ही थे, ठीक है, सारे, ठीक है, मर्चेंट ऑफ वेनिस वाले, ठीक है। इंडिगो कल्टीवेटर्स का क्या कहना है, इंडिगो कल्टीवेटर्स यार देखो, वैसे इंडिगो एक बहुत ऐसी क्रॉप है, ठीक है, वो डाई वगैरह है, उससे क्या कहते हैं कलर निकलता है जो काफ़ी हेल्पफुल होता है इंडस्ट्रीज में। तो वैसे ब्रिटिश के लिए वो बहुत ना प्रॉफिटेबल बिजनेस था, मतलब वो खुद भी बनाते थे उसे चीज़ें और बाहर और कंट्रीज को एक्सपोर्ट करते थे, जिससे उनको बहुत पैसा मिलता था उस टाइम पे, अब भी मिलता होगा बट इतना नहीं। इंडिगो कल्टीवेटर तो अब वहाँ पे इतनी उगती नहीं थी, उगती कहाँ थी, इंडिया में उग सकती थी, मतलब इंडिया का तुमने पढ़ा है ना ज्योग्राफी में, क्या मस्त क्लाइमेट कंडीशन है, काफ़ी कुछ उग सकता है। तो इंडिगो इंडिया में। लेकिन दिक्कत कहाँ थी, इंडिया में जो लोग काम कर रहे थे उनको बहुत ना दिक्कतों में काम करना, बहुत धूप में काम करो, इतना वो इनह्यूमन कंडीशंस में काम करना पड़ता था, और जिसके बदले भी उनको बहुत कम पैसा मिलता था। ऐसा नहीं है कि बहुत प्रॉफिटेबल ब्रिटिशर्स के लिए था तो इंडिया को भी ज़्यादा पैसा मिला, नहीं, इंडिया को बहुत छोटी सैलरी देते थे, बहुत कम देते थे पीजेंट्स को, ठीक है, ना के बराबर ही। तो इससे इंडिगो कल्टीवेटर्स को बहुत नुकसान हुआ, मतलब बहुत ज़्यादा उनकी हेल्थ पे इफेक्ट होता था। अब लैंडेड एरिस्टोक्रेसी, अब उन्होंने यार देखो इंडिगो कल्टीवेटर्स में एक और पॉइंट था कि अगर तुमने किसी और क्रॉप को अपनी जगह पे उगा लिया, जिनको कहा है कि तुम यही उगाओगे, तो वो पूरी क्रॉप की क्रॉप, पूरी खेती जला के चले जाते थे जब उनको पता लग जाता था। इतने खराब थे वो बेसिकली, ठीक है। अब मैं सबकी बात नहीं कर रहा, तुम कहोगे यहाँ पे मैं ऐसा कर रहा हूँ कि पूरे ब्रिटिश ही खराब है, पूरे ये वो, नहीं, आज की बात नहीं कर रहा, उस टाइम की बात कर रहा हूँ पहली बात तो। और जो सरकार थी मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि उस टाइम पे उन्होंने क्या क्या किया इंडिया के साथ, ठीक है, इतना ही इनह्यूमेन किया। I am not कि मैं किसी लड़ाई लड़ाई कर रहा हूँ, मैं किसी के, मैं इंग्लैंड के ब्रिटेन के आज के टाइम के ख़राब नहीं, खिलाफ नहीं हूँ, सॉरी, उस टाइम की बातें अलग थी, ठीक है। एनीवे, तो लैंडेड एरिस्टोक्रेसी की बात करें तो ऐसे वही है ना कि जनरेशन टू जनरेशन जो तुम्हें वो अपने पापा की ज़मीन मिल जाती थी, जिसे हम कहते हैं कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी मिल जाती थी, अब वो खत्म हो गई। अब वो खत्म हो गई, क्यों खत्म हो गई? क्योंकि यार खत्म नहीं हुई इन the sense, बहुत ज़्यादा क्या हुआ, इमाम कमीशन ने बताया कि 20,000 लोगों का जो लैंड है, एकड़ लैंड ब्रिटिशर्स कंट्रोल के आ गया था, कंट्रोल में आ गया था। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या कहा था कि हमें तो प्रूफ दिखाओ, क्या प्रूफ है ये तुम्हारी प्रॉपर्टी है, तुम्हारे पुश्तों की प्रॉपर्टी है, क्या प्रूफ है, कोई पेपर वूपर दिखाओ ना। हमारे पेपर जो कच्चे थे उन पे वो विश्वास नहीं करते थे, हमें पक्के पेपर दिखाओ, पक्के पेपर सबके पास थे नहीं, तो यहाँ पे काफ़ी दिक्कतें आ जाती थी। तो लैंड एरिस्टोक्रेसी उन्होंने मतलब काफ़ी ऐसे ज़मीनें हड़प ली, ठीक है। पॉवर्टी और फेमाइंस की बात करें, अब बंदा पूछने वाला हो हमारे तो चलो यहाँ पे है, हम अपना देख लेंगे, तुम तो बाहर से आए हो, तुम्हारी तो वैसी प्रॉपर्टी नहीं है ये, तुम क्यों गवर्न कर रहे हो हमें ऐसे, बट एनीवेज, ठीक है। पॉवर्टी एंड फेमाइंस की अगर मैं बात करूँ तो गरीबी बढ़ रही थी, सिंपल पॉइंट है, और फेमाइंस आ रहे थे, ठीक है, गलत मैनेजमेंट के करके, नेचुरल कॉजेज के करके बहुत फेमाइंस है, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। ऐसा नहीं कि भाई खाना प्रोवाइड कर दें, थोड़ा कुछ ऐसे कर दें, टैक्स ही कम कर दें, कुछ नहीं, ठीक है। बेसिकली इतना वो हुआ था उस टाइम पे। तो ये काफ़ी पॉइंट्स हैं, इनमें तुम लिख सकते हो। ड्रेन ऑफ वेल्थ में काफ़ी कुछ लिख सकते हो, और भी ऐसा लिखना मन करे कि भैया मैं तो अभी और इसे एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, तो तुम ये भी कह सकते हो कि भैया कि जो ड्रेन ऑफ वेल्थ हुई वो काफ़ी ज़्यादा, मतलब जो मैंने इसमें तुम्हें कहा था ना सोशल रिलीजियस को, कि इंडिया का इतना ज़्यादा वो बाहर ले गए ना, अगर इंडिया में होता इंडिया आज कहाँ पर होती, ठीक है, मतलब अभी है बहुत तगड़े लेवल पर, लेकिन हम कहते हैं कि जी वो पैसे चलो ले गए लेकिन रेलवेज़ वगैरह यहाँ पर छोड़ गए। भाई अगर उसके हमारे जितना पैसा बाहर गया है, ठीक है, हमारा ड्रेन ऑफ वेल्थ हुई है, उसका 1/3 1/4 हमारे पास होता तो हम टेक्नोलॉजी में कहीं आगे होते, ठीक है। तो वो एक चीज़ है, ठीक है। अब मिलिट्री की बात करें, मिलिट्री कॉजेज क्या क्या थे? पहले तो ill treatment of Indian soldiers, basically यही है, सारों में रिलेटेड है कि इंडियन सोल्जर्स को ज़्यादा ऐसा कुछ ऐसा इज्जत नहीं मिलती थी, उनको खाना खराब मिलता था, उनको सैलरीज बहुत कम मिलती थी, उनको लोग रिस्पेक्ट नहीं करते थे दूसरे सोल्जर्स हैं, उनको हाई पोस्ट पे तो लेके जाया नहीं जाता था, मतलब उनके बहुत ऐसा हाई पोस्ट तो सिर्फ रिजर्व थी कि ब्रिटिशर्स के लोग ही कर ले सकते हैं, इंडियंस तो एक लेवल के बाद सूबेदार के ऊपर जा ही नहीं सकते, ठीक है। तो उससे क्या होता था कि उनको कोई इंसेंटिव नहीं मिलता था, हम काम क्यों करें, मेहनत क्यों कर रहे हैं इतनी जब हमारे पैसे भी नहीं मिल रहे हमें, ऊपर ऐसा भी नहीं है कि फ्यूचर में प्रमोशन हो जाएगा, कुछ नहीं, तो काफ़ी ब्लीक थे, ठीक है, जो चांसेस थे। जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट 1856 में क्या हुआ, जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट आया कि भैया तुम्हें ना हो सकता है कि कहीं भी ड्यूटी पे हम इंडिया के बाहर भेज दें, मतलब जहाँ पे उनकी लड़ाई चल रही होगी वहाँ पे भी भेज सकते हैं तुम्हें, ठीक है, अगर तुम आर्मी में हो, ठीक है, पुलिस में हो, जो भी है उस टाइम पर। तो यहाँ पे क्या दिक्कत आई कि जो, ठीक है, ब्राह्मण्स वगैरह थे वो ये मानते थे, उनका एक ऐसा मानना था, सेंटिमेंट था कि जो ऐसा पानी है ना, पानी को पार करके नहीं जाना चाहिए, पानी को पार करके कोई और देश, कोई ऐसी जगह पे जाना चाहेंगे तो हम इम्प्योर हो जाएंगे, कुछ ऐसा था उस टाइम पे, ठीक है, मानना जाता था। तो उससे वो लोग काफ़ी हर्ट हुए। फिर वही सोशल रिलीजियस आ गया, लेकिन मिलिट्री से रिलेटेड तो हम मिलिट्री में लिखेंगे। Large proportion of Indians in British army. उस टाइम पे यार क्या हो गया था कि वहाँ पे ना एक ब्रिटिश और यहाँ पे 4000 जी इंडियंस, वहाँ पे तुम लगा लो 2 ब्रिटिश और 8-9 हज़ार इंडियंस, तो इस लेवल का डिफरेंस था प्रोपोर्शन में। ये लोग इनको खत्म करके मार मूर के आगे पूरा हड़प नहीं सकते, हड़प सकते, हम ले सकते वापस अपनी ज़मीनें वगैरह। तो ये एक चांस दिखा, ठीक है, ये कॉज था एक। तो उसके बाद क्या है कि प्रमोशन जैसे मैंने कहा नहीं मिलती थी, बहुत कम चांसेस थे प्रमोशन, एक लेवल के ऊपर तो तुम जा ही नहीं सकते, सारा ब्रिटिशर्स के लिए। उनकी फिर ये नहीं देखते थे कि अच्छा वो कौन कितने अच्छे से काम कर रहा है, कैसे कैसे, नहीं, वो सिर्फ ये देखते थे इंडियन हो के ब्रिटिशर हो, ब्रिटिशर हो तो अच्छी पोस्ट मिलेगी, इंडियन हो तो चलो नीचे, ऐसा होता था। अलाउंसेस बहुत कम मिलती थी, अलाउंसेस बहुत कम मिलती थी, पैसे वगैरह भी, और उसके बाद जो स्पेशल चीज़ें मिलती है ना वो नहीं मिलती थी, ऑलमोस्ट बहुत कम कर दी गई थी, पहले मिलती होती थी। पोस्ट ऑफिस एक्ट 1854 में क्या था, पहले तो जो पोस्ट ऑफिस, जो अब उस टाइम में फ़ोन वगैरह तो होते नहीं थे, पोस्ट से ही मोस्टली बातें करते थे, कोई दूर स्टेशन पे है, कोई और कंट्री में है, तो वो लोग they want to conversate with their family, तो वो पोस्ट से करते थे, वो फ्री था पहले सिपाहियों के लिए, लेकिन बाद में वो भी उन्होंने पेड कर दिया कि कोई ऐसा फ्री फ्रू नहीं है, ठीक है जी, हमारे यहाँ नहीं है कुछ ऐसा। सैलरी बहुत कम मिलती थी, 1/8 तुम लगा लो मिलती थी ब्रिटिशर्स को, मतलब अगर हमें अभी 1000 मिल रही है इंडियंस को, तो ब्रिटिशर्स को उसी काम करने के उस 8000 मिलती थी। और हम इतनी मेहनत करके यहाँ पे आए हैं, उनका तो बस देखा इंडियन को ब्रिटिशर हो, ठीक है, अच्छी पोस्ट पे दे दिया, सेम पोस्ट के लिए 8000 इंटू 8 मिलती थी। तुम सोच लो किस लेवल का वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन होता था। Poor performance of British troops की बात करें तो यार इंडियंस को ना देखा कि यार ब्रिटिशर्स कुछ कर तो पा नहीं रहे, बहुत सारे क्रिमिनियन वॉर्स ये वो उन्होंने बहुत लड़ाइयाँ हार गई। और बाहर की तो बात हम क्या ही करें, इंडिया में भी यार क्या हुआ, ये तुम देखोगे यहाँ पे संथल ट्राइब्समैन ने हरा दिया था उनको सिर्फ बो एंड एरो से, कोई उनके पास पूरी गोलियां गोलियां, इनके पास कोई गोली गोली नहीं थी, कोई ऐसे मॉडर्न वेपन्स नहीं थे, उन्होंने सिर्फ तीर कमान से और ऐसी थोड़ी बहुत लकड़ी की वुड्स वगैरह की जो वेपन्स हैं उन्हें बना के उन्हें हरा दिया था। तो बेसिकली उनको इंडियंस को लगा कि यार ऐसा नहीं है कि ब्रिटिशर्स हरा ही नहीं जा सकते, हराए तो जा सकते हैं अगर ये लोग इतना कर सकते तो भगा दिया था उस पूरे एरिया से। थोड़े देर बाद में भी वापस ले लिया, वो बात लगा, बट इंडियंस को लगा कि यार कुछ तो किया जा सकता है। जैसे जब तक हमारे कभी नंबर ना आए हमें लगता है ना कि यार नहीं आ सकते, एक बार आ जाए तो बाद में हमें लगता है कि यार it is achievable. अगर हमारे 70 तक ही हमेशा रहे हैं तो, या फिर 50 तक हमेशा रहे हैं तो हमें नहीं लगेगा कि हम 80 लेके आ पाएंगे, लेकिन एक बार 75 आ गए हमें लगेगा 80 भी आ जाएंगे, 80 आ जाए तो 85 भी आ जाएंगे, ऐसे होता है, ठीक है। तो ये एक चीज़ होती है। अब इंट्रोडक्शन ऑफ एनफील्ड राइफल, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है, ये आएगा ही आएगा, इमीडिएट कॉज तुम इसे मान लो। तो अब पहले क्या होता था यार, 1856 से पहले और 1856 तक एक ना मस्केट होती थी, मस्केट, ठीक है, मस्केट नाम की राइफल वगैरह से काम करते थे। लेकिन उसके बाद एक नई एनफील्ड राइफल उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दी अपनी पूरी आर्मी वगैरह में, जो 1856 में हुई, ठीक है, बेसिकली स्टार्ट हुई। और 1857 में उसका क्या था यार, देखो वो गोली में ना ऐसे ऐसे मुंह के पास लेके आके उसको जो ग्रीस्ड ऊपर पेपर होता था ना उसे ऐसे हटाना पड़ता था गोलियों के, और ऐसे जब हटाते थे बीच में गोली डाल के ठू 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 ऐसे होता था। तो मुंह से ही होता था, वो हाथ से तुम कर नहीं सकते, ठीक है, और इतना टाइम नहीं होता कि तुम लड़ाई में हाथ से कर रहे हो, ऐसे नहीं हो पाता बेसिकली हाथ से। तो वहाँ पे क्या हुआ 1857 में, ठीक है, जनवरी 1857 बिल्कुल स्टार्टिंग में जो एक रूमर फैल गया जी बंगाल में, बंगाल के रेजिमेंट में एक रूमर फैल गया कि इसमें ना जो ये ग्रीस्ड कार्टिलेज है ये जान के ब्रिटिशर्स ने लगाई है, इसमें ना पिग या काउ इन दोनों का जो है मांस है, इन दोनों का मांस से ये बनी है बेसिकली, ये जो हम करते हैं मुंह से। अब ये यहाँ पे क्या दिक्कत आ गई, देखो वही सोशल रिलीजियस बेसिकली, कि जो पिग था वो टैबू मानते थे कौन, मुस्लिम्स, और जो काउ थी उसे काफ़ी सेक्रेड मानते हैं और अब भी, और काफ़ी मतलब ऐसे पूजा करते हैं देखो हम काउ की, ठीक है, जो हिंदूज होते हैं। तो उस टाइम पे लोगों को लगा ये तो अटैक है हमारे पे, बहुत Hindus and Muslims, both Hindus and Muslim दोनों को लगा कि ये भाई गलत हो रहा है हमारे साथ, हमारे धर्म को खत्म करने की कोशिश करी जा रही है। तो बंगाल में ये सब हुआ। अब उन्होंने मना कर दिया रेजिमेंट ने, उनको फेब में मना कर दिया उन्होंने, फेब में उनको निकाल दिया गया बाकियों को वार्निंग के हिसाब से। तो ऐसा उनको गुस्सा चढ़ गया ऐसे वो। तो मंगल पांडे एक और था, उसने भाई अपने बंदों के साथ मिलकर अटैक कर दिया पूरा ऐसे। मार्च 29 को फाइनली कैसे ये मूवमेंट स्टार्ट हुई अटैक से, मंगल पांडे ने जो किया। उसके बाद भी काफ़ी ऐसा हुआ कि यार मेरठ में काफ़ी उनको पूरा ऐसा जेल में डाल दिया, पूरे के पूरे इन्फेंट्री को, पूरे के पूरे रेजिमेंट को। अब उसके अगले ही दिन क्या हुआ, उन्होंने 10 साल का कारावास दे दिया, 10 साल की जेल दे दी। लेकिन अगले ही दिन जो आसपास के जो पूरे आर्मी वगैरह थी वो वहाँ पर भाग गए और उनको छुड़ा लिया, फ्री कर दिया, मतलब 10 साल छोड़ो एक दिन में कर दिया। तो बेसिकली ये सब हुआ। अब events are not in your syllabus, ठीक है, तुम पढ़ सकते हो या तुम मेरी वो पुरानी वीडियो देख सकते हो एक एक चीज समझने के लिए। तो सबसे मेन कॉन्सिक्वेंस, सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सिक्वेंस तुम्हारी बुक में जो है और जो तुम्हारे पूरे सिलेबस में है वो है कि end of company rule, company का रूल यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है। जो ब्रिटिशर्स ने उन्हें कंपनी को वापस बुला लिया कि तुम्हारा काम हो गया, ठीक है, अब तुम गवर्न नहीं करोगे, तुम अपना काम कर सकते हो, तुम अब गवर्न नहीं कर सकते, गवर्न कौन करेगा, हम करेगा। तो हम कौन करेगा, हम है ब्रिटिशर, हम नहीं ब्रिटिशर, वो है ब्रिटिशर जो बुक में लिखा है हम बता रहे हैं। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, कंपनी का रूल खत्म हो गया। इससे क्या हुआ, उन्होंने कोई नए ऐसे ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी बनाई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1858, ठीक है। 1857 में लड़ाई हुई, एक साल उनको लगा कि ये जो इवेंट्स वगैरह है उनमें, एंड फाइनली 1858 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी आ गई। इसमें क्या हुआ कि अब गवर्न कौन करेगा, मेन इंडिया का मेन कौन होगा, वो होएगा वाइसरॉय। इंडिया का फर्स्ट वाइसरॉय लॉर्ड कैनिंग्स थे, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग्स इंडिया का फर्स्ट वाइसरॉय रहे। और क्यों रहे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1958 के रूल के तहत। और इसमें क्या पता लग गया कि Queen Victoria will be the head of the country and all, ठीक है, जो वहाँ की है वही यहाँ की है, ये भी उन्होंने इसमें कह दिया। अब क्वीन विक्टोरिया की कुछ प्रोक्लेमेशन थी, प्रोक्लेमेशन तुम लिखो, मतलब बेसिकली अगर मतलब समझना हो कि भाई क्या प्रोक्लेमेशन मतलब क्या, क्वीन विक्टोरिया प्रोक्लेमेशन, सॉरी बाबू, सॉरी बाबू, क्या मतलब इसका, इसका मतलब बेसिकली ये है कि उन्होंने थोड़ा सा माफ़ी सी मांग ली, नकली सी माफ़ी मांग ली बेसिकली। उन्होंने कहा कि यार ठीक है, थोड़ा हमसे गलती हो गई, एक मतलब फॉर्मल मतलब एक ना जनरल अपॉलोजी भेज दी जिन्होंने पार्ट लिया इसमें बट मारा नहीं किसी को। अगर उन्होंने किसी को मारा है, किसी ब्रिटिशर वगैरह को, तो कोई माफ़ी मुफी नहीं, तो ऐसा उन्होंने कहा कि ये नहीं होगा, हम कोशिश करेंगे जी इंडिया में इंडस्ट्रीज वगैरह को ग्रो करेंगे जो कि नहीं हो पा रही है, कि उन्होंने ये चीज़ कही। और उन्होंने ऐसे एक दो चीज़ें और ऐसे मन फैसलाने के लिए ठीक है यार इंडिया में ये भी कर देंगे वो भी कर देंगे, हमें इंडिया के धर्मों से फ़र्क नहीं पड़ता, जो तुम्हारा है हम उसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे, ऐसे बोला, क्योंकि ये तो इंपॉर्टेंट भी था उनके लिए। और हम इंडिया में भी जैसे ये जो ड्रेन ऑफ वेल्थ है वो ये सब नहीं करेंगे, हम इंडिया में भी इकोनॉमिक पूरा बढ़ाएंगे एंड वो सब चीज़ें। एंड मतलब और मिलिट्री का भी कहा कि हम पूरा ऐसे ध्यान देंगे कि मेरिट के बेस पे, रिलीजन के बेस पे नहीं, जो रेशियल बिटरनेस है इसके बेस पे नहीं, मेरिट के बेस पे लोग को जॉब्स वगैरह दी जाए, जो कि ऐसा एज सच कुछ हुआ नहीं, ठीक है। अब उसके बाद क्या चीज़ है, उसके बाद आता है तुम्हारा end of Mughal and Peshwas, end of Mughal and Peshwas. यहाँ पे क्या हुआ, मुगलों और पेशवास का एंड हो गया। मुगलों का कैसे, बहादुर शाह टू को कहाँ भेज दिया गया, यंगून में भेज दिया गया, जहाँ पे उनकी इवेंचुअली डेथ हो गई थी। एंड पेशवास में क्या हुआ, जो लास्ट पेशवा थे जो कि नाना साहिब, उनको मतलब नेपाल जाना पड़ा, क्योंकि यहाँ से जाना पड़ा क्योंकि they tried but Britishers first war है, खत्म थोड़ी हुआ है, तो इसलिए ब्रिटिशर्स नहीं गए, तो उनको जाना पड़ा। बेसिकली ये था तो end of Mughals and Peshwas. अब policy of divide and rule basically बहुत ईजी है, तुम्हें पता ही है। उन्होंने बहुत ऐसे देखे कि जी हम इस रीजन को इस रीजन के अलग अलग कर देते हैं, हम इस बंदे को इस बंदे के खिलाफ कर देते हैं, हम इसको इसके खिलाफ कर देते हैं, इसको इसके खिलाफ कर देते हैं, सबसे ज़्यादा हिंदुओं को मुस्लिम के खिलाफ कर देते हैं। क्योंकि इसमें क्या हुआ था, इमीडिएट कॉज क्या था, जिसमें दोनों नाराज हुए थे, दोनों इकट्ठे आके लड़े तो उनके पूरा मतलब ब्रिटिश एम्पायर हिल गया। वो कहते हैं हम भाई ये क्या हो गया, अभी तो सिर्फ देखो ऊपर ऊपर के इंडिया से हुआ था, तुम देखोगे कि जो पेनिनसुलर इंडिया है, जो नीचे का एरिया है, उसमें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट बढ़ा नहीं, ठीक है। जो सदर्न इंडिया है उसमें ज़्यादा कुछ ऐसा था नहीं इम्पैक्ट, ठीक है, क्योंकि ऊपर ऊपर लड़ाइयाँ वगैरह हुई बंगाल वगैरह में, वहाँ से शुरू हुआ, वहाँ पे रहा, ठीक है। तो ऐसा हुआ, तो ब्रिटिश डिवाइड एंड रूल काफ़ी करने लगे कि अगर ये साथ में फिर से आ गए तो हम नहीं बच पाएंगे, इसके लिए इनको अलग अलग करने लग जाओ, अलग अलग करने लग जाओ, ठीक है, मुस्लिमों को और हिंदुओं को लड़वा दो, अलग अलग कर दो, ठीक है। इसके साथ क्या हुआ, आर्मी में उन्होंने काफ़ी चेंजेस किए कि पहले ये जो मैंने तुम्हें बताया था ना 1/4000, 2/4 8000 ऐसा ऐसा, इस रेशो को उन्होंने चेंज कर दिया। जो इंपॉर्टेंट एरियाज है वहाँ पे 1/2 एंड जो मतलब और इंपॉर्टेंट एरियाज है वहाँ पे 2/5, ऐसा कि मतलब अगर तो कुछ ऐसा है कि 5 इंडियन सोल्जर्स पे 2 ब्रिटिश के होने चाहिए, दो इंडियन सोल्जर्स पे एक ब्रिटिश का होना चाहिए। ऐसा अलग अलग एरियाज में अलग अलग रेशियोज थी, बट बेसिकली उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया। तुम समझ रहे हो कितना ज़्यादा फर्क आ गया, पहले 1/4000, अब 2/5, व्हाट्स the difference, ठीक है। तो उन्होंने आर्मी में ऐसे चेंज कर दिया और उन्होंने क्या किया कि जो इंडियंस है उनको लो पोस्ट तो देते ही थे, लेकिन उनको एम्यूनेशन वगैरह दिए जाती थी पहले, ताकि मतलब ऑब्वियसली they can fight. लेकिन उन्होंने अब ब्रिटिशर्स की आर्मी में जगह बढ़ा दी, तो उन्होंने क्या किया, इंडियंस को हम ज़्यादा देंगे नहीं, ठीक है, उनको सोटियाँ वगैरह इनसे ही लड़वाओ, और उनको उन्होंने कहा कि हम गोलियाँ वगैरह ऐसे ज़्यादा नहीं एम्यूनेशन प्रोवाइड करेंगे ना, because ये तो हमारे कभी भी ऐसे हमारे पे ही तान सकते हैं ये चीज़ें, तो उनको उनके कंट्रोल में, मतलब ऐसा नहीं कि कभी दी नहीं, बट ऐसा होता था ना पूरे जो लोड्स आ रहे हैं, ठीक है, पूरा ट्रक वगैरह भर के आ रही हैं, वो कभी उनके कंट्रोल में नहीं दी, बहुत कम किया। तो मैं तुम कहोगे RRR में दिया था, that's another story, that's another story, that's fiction, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, आर्मी में ये सब चेंजेस हुआ। अब नेशनलिज्म इससे बढ़ गया ऑब्वियसली, ये जो इतने फ्रीडम फाइटर्स की डेथ हुई, ठीक है, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, ये लाइनें सुन के अभी भी गूज़बम्स आ जाते हैं, राइट। तो ऐसे ही जो आने वाले फ्रीडम फाइटर्स हैं उनको बहुत मोटिवेशन मिली मंगल पांडे एंड ये के सेक्रीफाइसेस से, तो नेशनलिज्म काफ़ी इंक्रीज हुआ। हिंदू मुस्लिम्स की लड़ाई धीरे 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 इनका डिफरेंस बढ़ने लगा और इनमें बेसिकली लड़ाई होती रही। आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है, मतलब अभी तो काफ़ी दूर है मुस्लिम लीग वगैरह, लेकिन हम वो वहाँ तक आराम से पढ़ेंगे, सब कुछ करेंगे। ड्रॉबैक्स तुम कह सकते हो कि क्यों नहीं फर्क पड़ा, एक तो नीचे वाला जो इंडिया था वो लोग ज़्यादा नहीं कर पाए, ठीक है, ज़्यादा मतलब उन तक इम्पैक्ट ही नहीं था, उनको पता ही नहीं था इतना तो, और प्लानिंग की कमी थी, ठीक है, स्टार्टर था, कहीं हुआ कहीं नहीं हुआ, अगर सब इकट्ठे मिलकर करते तो कर देते। और कई लोग थे ब्रिटिशर्स के चमचे, जो कई इंडियन प्रिंसली स्टेट्स थी, वो कहती हम क्यों इनसे लड़े, हम तो इनके पर आ रहे हैं ये वो, बाद में उन्होंने प्यार दिखा दिया, इनको भी मारवा दिया या कहीं, तो इन्होंने पहले रिवॉर्ड वगैरह भी किया, ऐसी बात नहीं है। और उसके बाद क्या किया है जी, बिटरनेस काफ़ी बढ़ गई, रेशियल वगैरह जो होता है ना, Europeans only, Indians and dogs are not allowed, ये वो इसके बाद ही काफ़ी ज़्यादा हुआ, ठीक है, हमने काफ़ी मूवीज़ में ये सब चीज़ें देखी हैं। सो I hope तुम्हें कुछ चीज़ें समझ आई हो एंड ये चैप्टर की रिवीजन फटाफट हो गई हो। नेक्स्ट चैप्टर को लेकर जल्दी आएंगे, तब तक के लिए subscribe for more and thank you.